अध्यक्ष से मिलने पहुंचे ज्ञानेश्वर पाटिल। जी हां, पाटिल ने जीत के लिए संगठन का आभार जताया है और हारी हुई विधानसभा क्षेत्र से फिर काम करने की बात कही। बंसल न्यूज पर खास चर्चा की ज्ञानेश्वर पाटिल ने और बोले कि जिन कामों को छोड़ा गया उनको पूरा करना अब उनका मकसद है। तमाम बातें उन्होंने बंसल न्यूज से कही और आपको बता दें ज्ञानेश्वर पाटिल बैठे हैं और प्रदेश अध्यक्ष वी डी शर्मा से मिलने के लिए वो पहुंचे थे।
मध्य प्रदेश में उपचुनाव हुए, लेकिन सबसे ज्यादा चर्चा का विषय बना खंडवा बुरहानपुर लोकसभा और खंडवा बुरहानपुर लोकसभा से भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी ज्ञान पाटिल जीतने में सफल रहे। आज प्रदेश अध्यक्ष वी डी शर्मा से मिलने पहुंचे थे। तमाम लोग हैं, आप देखिएगा नेपानगर की विधायक यहाँ नजर आ रही है और सभी विधायक यहाँ मौजूद हैं, जिलाध्यक्ष यहाँ मौजूद हैं और पूर्व विधायक भी है। तो पूरी टीम के साथ पहुंचे आप।
भाई साहब से आज आशीर्वाद लेने के लिए आया, बधाई देने के लिए आया कि आपने जो विश्वास जताया था उस विश्वास पर खरा उतरने का काम जनता ने तो किया है, अब मुझे जनता के विश्वास पर खरा उतरने का काम करना है। और जिस तरह से हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी के नेतृत्व में हमने चुनाव लड़ा, संगठन की जो रचना उन्होंने बनाई, हमारे संगठन के समस्त, चाहे बूथ का कार्यकर्ता हो, पन्ने का प्रमुख हो से लेकर तो हमारे जिलाध्यक्ष, हमारे सेक्टर, हमारे ग्राम केंद्र, नगर केंद्र से लेकर तो तमाम जो भारतीय जनता पार्टी ने प्रदेश से जिन लोगों को प्रभारी बनाकर भेजा था, सबकी मेहनत रंग लाई और उसी का परिणामी की एक ऐतिहासिक जीत हमको मिली है।
जब इस तरह के चुनाव होते हैं और चूंकि खंडवा बुरहानपुर एक ऐसी लोकसभा है जहां से भारतीय जनता पार्टी जीती, आपने भी कहा कि अब मेरी जिम्मेदारी है, क्या चीज़ें ऐसी दिखाई दे रही है जो जिम्मेदारी पूर्ण करना है, उन कामों को पूरा करना है?
जो पेंडिंग काम है, कई काम नहरों के जो है किसानों खेत तक पानी पहुंचे, ये हमारे मुख्यमंत्री जी का सपना है और हमारे प्रधानमंत्री जी का सपना है कि हमारे किसान की आय दुगना होना चाहिए। किसान की आय दुगना तब होगी जब किसान के खेत को पानी मिलेगा, किसान को पर्याप्त मात्रा में बिजली मिलेगी, किसान को अच्छा बीज मिलेगा, उसकी उपज को सही दाम मिलेगा। ये काम यदि कोई कर रहा है तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार कर रही है, शिवराज की सरकार कर रही है, मोदी की सरकार कर रही है। और जो संगठन के माध्यम से संगठन को मजबूत करने का काम हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय नड्डा जी के नेतृत्व में जो भारतीय जनता पार्टी पूरे देश भर के अंदर आज मजबूती के साथ उभर कर आई है और हमारे प्रदेश के अंदर हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी माननीय वी डी शर्मा जी के नेतृत्व में हमने चुनाव लड़ा और एक ऐतिहासिक जीत खंडवा की भी मिली है और उसी के साथ साथ जोबट और पृथ्वीपुर की भी जो ऐतिहासिक जीत मिली है।
उपचुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने जीत हासिल की है, लेकिन जीत के बाद भी कई ऐसे सवाल जरूर खड़े हो गए जिनको लेकर शायद आप भी सोच रहे होंगे और बीजेपी के तमाम नेता भी सोच रहे होंगे, क्योंकि कुछ विधानसभा क्षेत्र कुछ ऐसे हैं जहां से हार का सामना भी करना पड़ा, तो ये बड़ा चैलेंज है। लेकिन इस चैलेंज को बीजेपी संगठन के बारे में कहा जाता है, सत्ता के बारे में कहा जाता है कि बड़े बड़े ही अलग ढंग से लिया जाता है, पर क्या इस चैलेंज को तेईस चौबीस में पूरा कर पाएंगे? आशीष खरे के साथ मनोज सैनी, बंसल भोपाल।